जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां दूंगा। चलते हैं पहली जानकारी की तरफ। वित्त सचिव टीवी सोमनाथन का बड़ा बयान, अगले साल एट सीपीसी नहीं आएगा, केंद्र सरकार का कोई विचार नहीं। दोस्तों ये बात मैं आपको पहले ही क्लियर कर चुका था, लेकिन तब भी पेंशनर पूछ रहे थे क्या भारत सरकार का कोई प्लान है एट सीपीसी देने का, वो भी दो हज़ार चौबीस में चुनावों का माहौल भुनाने के लिए। दोस्तों यहां पे ये बात क्लियर करी है वित्त सचिव टीवी सोमनाथन जी ने। इन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार का कोई प्लान नहीं है एट्थ सीपीसी लाने का, वो भी दो हज़ार चौबीस में। अभी इस पर कोई बात नहीं चल रही है। चलते हैं दूसरी इंफॉर्मेशन की तरफ। दोस्तों टाइम ऑफ इंडिया की खबर है, ए एफ टी चंडीगढ़ का कहना है कि गोरखा सैनिकों की केवल पहली पत्नी ही फैमिली pension की हकदार होगी। नेपाल में प्रचलित रीति रिवाजों के अनुसार गोरखा सैनिकों के लिए बहु विवाह की अनुमति है, लेकिन सैनिकों की मृत्यु के बाद पहली पत्नी को ही फैमिली pension मिलेगी। दोस्तों जैसा आपको पता है फैमिली pension का रूल है, अगर किसी के पति ने दो शादी कर रखी है तो दोनों पत्नी फैमिली pension लेने के लिए एलिजिबल है, उसमें भी कुछ कंडीशन है। लेकिन दोस्तों नेपाल में कुछ रीति रिवाज है जैसे बहु विवाह के, तो उसमें अगर सैनिक की मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद उसकी पहली पत्नी को ही फैमिली pension मिलेगी। अगर उस सैनिक ने दो शादियां कर रखी हैं, यानी पहली पत्नी ही एलिजिबल होगी फैमिली pension लेने के लिए सैनिक की मृत्यु के बाद या फिर पेंशनर की मृत्यु के बाद। दोस्तों एक और कंडीशन है, अगर कोई सैनिक है या फिर पेंशनर है, अगर उसने दो शादी कर रखी है तो देखने वाली यह बात है कि डॉक्यूमेंट में, सर्विस रिकॉर्ड में किस पत्नी का नाम उसने दर्ज कराया है, उसके बेस पर भी फैमिली pension मिलती है, पहली पत्नी को या फिर दूसरी पत्नी को। और दोस्तों उसके बच्चे भी एलिजिबल होते हैं। तो जो भी अमाउंट होता है, चाहे वो pension का हो टोटल अमाउंट या ग्रेजुएटी का हो, वो फिर डिवाइड हो जाता है, इक्वल शेयर में डिवाइड कर दिया जाता है, आधा आधा, वो भी कोर्ट के फैसले के अनुसार, अगर डिपार्टमेंट नहीं देता तो। दोस्तों ये सारे मैटर कोर्ट केस से डिसाइड होते हैं। तो दोस्तों यहां पर पहली ही पत्नी को फैमिली pension मिलेगी ए एफ टी के कहने के अनुसार। चलते हैं तीसरी इंफॉर्मेशन की तरफ। स्पर्श के पेंशनर अच्छी तरह से अपने स्पर्श Ppo की जांच करें, जिनको नहीं मिला थोड़ा वेट करिए, जिनका माइग्रेशन अभी हुआ है। जैसा आपको पता है बहुत से पेंशनर का स्पर्श पे माइग्रेशन हो गया है और काफी पेंशनर को स्पर्श का Ppo मिल गया स्पर्श पे लॉगिन करने के बाद, लेकिन कुछ पेंशनर का भी रिसेंट में माइग्रेशन हुआ है तो उनको अपना स्पर्श का Ppo नहीं दिख रहा। कुछ पेंशनर्स पूछ रहे हैं। दोस्तों आपको थोड़ा वेट करना होगा। सबसे पहले आप अपनी प्रोफाइल चेक करिए, सारी चीजें चेक करिए कि वो आपकी सारी कंप्लीट है या नहीं है। अगर आपकी सारी चीजें कंप्लीट है, आपने डिक्लेरेशन भी सबमिट कर दिया, एक्नॉलेजमेंट भी सबमिट कर दिया, यानी आपकी पूरी प्रोफाइल कंप्लीट है और सबमिट कर रखी है, तब भी अगर आपका स्पर्श का Ppo नहीं दिख रहा तो फिर आप एक कंप्लेंट डालिए स्पर्श को। उसमें लिखिए कि मैंने अपनी प्रोफाइल सारी चीज कंप्लीट कर ली है, लेकिन आप मुझे स्पर्श का Ppo प्रोवाइड करवाइए, जिसे हम बोलते हैं कॉरिजेंडम Ppo. यानी आपको उसमें कोई सा भी Ppo नहीं शो हो रहा, ना ही ई Ppo ना ही स्पर्श का Ppo, तो फिर आप ग्रीवांस रेज कर सकते हैं। जो आपका ई Ppo है वो आपको सेवन सीपीसी का रिकॉर्ड प्रोवाइड करवाएगा पीसीडीए से, तो आप रिकॉर्ड से कांटेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको स्पर्श का Ppo लेना है, कॉरिजेंडम Ppo, तो फिर आप एक शिकायत डाल सकते हैं स्पर्श को, या फिर सीपी ग्राम के थ्रू भी शिकायत डाल सकते हैं अपने स्पर्श Ppo के लिए। तो जो भी कंसर्न डिपार्टमेंट होगा वहां आपकी शिकायत चली जाएगी। फिर दोस्तों अगली इंफॉर्मेशन है दिल्ली एएफटी का जजमेंट जो अभी आया नहीं है, यानी जो आपका केस है, जो आपका जजमेंट है वो अभी रिजर्व है। मैं बात कर रहा हूं दो हज़ार छह से पहले जो ऑनरी नायब सूबेदार है उनका जो केस सेटल होना था दिल्ली एएफटी से, दोस्तों ये मामला काफी महीनों से पेंडिंग में है। इस पे ना ही कोई सुनवाई होगी ना ही कुछ और होगा, सिर्फ जजमेंट फाइनलाइज होगा। तो क्या ये जजमेंट जो रिजर्व है, क्या ये भारत सरकार ने कर रखा है, एमओडी ने कर रखा है? ये सोचने वाली बात है। यानी अभी तक ऑनरी नायब सूबेदार का केस का केस फाइनल क्यों नहीं हुआ, जजमेंट क्यों रिजर्व करा गया है? दोस्तों ये सब सोचने वाली बात है। तो मैं चाहूंगा अपने इस वीडियो के माध्यम से कि जो आपका जजमेंट है वो पब्लिक हो और वो पेंशनर के फेवर में आए, यानी दो हज़ार छह से पहले के जो ऑनरी नायब सूबेदार है उनको रेगुलर नायब सूबेदार की pension मिले। तो दोस्तों देखते हैं कि इसका जजमेंट कब फाइनलाइज होता है, कब वो पब्लिक किया जाता है, क्योंकि दोस्तों रिजर्व रहने से आपको कुछ नहीं मिलेगा, इसलिए ये जजमेंट जल्दी से जल्दी वायरल होना चाहिए और पब्लिक होना चाहिए कोर्ट के द्वारा। लेकिन अभी फिलहाल इसमें और टाइम लगेगा। एक और चीज मैं आपको समझा दूं, अभी ये रिजर्व ही रहेगा और टाइम यहां पे लगेगा पब्लिक होने में या फिर जजमेंट आने में। चलते हैं दोस्तों अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। सर्कुलर पाँच छह आठ छह सौ इकतीस, सर्कुलर पाँच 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 ट्रिपल सिक्स। दोस्तों ये जो सर्कुलर है इसमें डायरेक्ट आदेश हैं पीडीए को, pension डिसबर्सिंग एजेंसी को, यानी जो भी Arrear है इसका वो डायरेक्ट आपको पीडीए पे करेगा, pension डिसबर्सिंग एजेंसी, चाहे वो स्पर्श हो, बैंक हो, या फिर सीपीपीसी हो, या फिर डीपीडी हो, या फिर ट्रेजरी हो। इसमें रिकॉर्ड का कोई काम नहीं है। कुछ पेंशनर पूछ रहे थे क्या इन सर्कुलर के अकॉर्डिंग हम अपने रिकॉर्ड से बात कर सकते हैं?
दोस्तों रिकॉर्ड से बात करने का कोई फायदा है नहीं, क्योंकि जो भी ये एड्रेस हुआ है सर्कुलर, ये pension डिसबर्सिंग एजेंसी को हुआ है, तो वही आपको पे करेंगे Arrear, चाहे वो फाइव सिक्स एट का Arrear हो प्री टू थाउजेंड सिक्स के लिए, चाहे वो छह सौ इकतीस सर्कुलर हो ऑनरी नायब सूबेदार को Arrear देने के लिए, चाहे वो ट्रिपल फाइव का सर्कुलर हो O R O P one का, चाहे वो ट्रिपल सिक्स का सर्कुलर हो O R O P two का। तो डायरेक्ट आदेश है इसमें बैंकों को, सी पी पी सी को और स्पर्श को पेमेंट करने के लिए। अगर नहीं मिला तो फिर आप कार्रवाई करें। फिर दोस्तों लास्ट पॉइंट है नोशनल मैक्सिमम। क्या नोशनल मैक्सिमम से आपकी pension बढ़ेगी? यह सोचने वाली बात है। क्या आपको नोशनल मैक्सिमम से ज्यादा फायदा O R O P में मिल रहा है? यह भी सोचने वाली बात है। नोशनल मैक्सिमम काम करता है आपके पे स्केल पे, और basic pay plus M S P, classification allowance, grade pay divided by two, यानी पे स्केल का हाईएस्ट अमाउंट किस तरीके से आपको मैक्सिमम pension दी जाए उस पे काम करता है नोशनल मैक्सिमम। तो दोस्तों सेवन सीपीसी में आपका ग्रेड पे तो खत्म हो गया, pension पे आपको ग्रेड पे कहां दिया जा रहा है? सिक्स सीपीसी तक आपकी basic pay, M S P, grade pay, classification allowance और उसका आधा, ये आपकी pension थी सिक्स सीपीसी में। लेकिन सेवन सीपीसी में पे लेवल आ गए, pay level, level three, level four, level five, level six, इस तरीके से। लेकिन दोस्तों ग्रेड पे आपका खत्म हो गया सेवन सीपीसी में। सेवन सीपीसी में पे लेवल के अकॉर्डिंग आपकी pension सेट होने लगी। तो दोस्तों यहां पे जो नोशनल मैक्सिमम का फॉर्मूला है, अगर उसके अकॉर्डिंग आपकी pension रिवाइज करनी है, उसके अकॉर्डिंग आपकी pension बढ़ानी है, तो पे लेवल पे काम करना होगा सेवन सीपीसी के अकॉर्डिंग, क्योंकि पुरानी pension के अकॉर्डिंग, पुराने पे स्केल के अकॉर्डिंग आपकी pension नहीं बढ़ पाएगी, क्योंकि वो पुराने पे स्केल थे। नए लेवल पे जो सेवन सीपीसी में, इसके अकॉर्डिंग नोशनल मैक्सिमम काम करना चाहिए। तो दोस्तों ये कुछ इंफॉर्मेशन थी जो मैंने आपको समझाई, और कुछ पूछना हो तो नीचे आप comment कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.